इस सप्ता के अतिमहत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स इस प्रकार है। देविड बेकर, देमिस हसाबीस और जान जमपर इस प्रकार है। करती है शांति का नोबेल पुरसकार जापानी संगठन निहोन हिडानक्यों को दिया जाएगा यह संगठन हिरोशिमा और नागासा की परमानु हमले में बचे लोगों की देख भाल करता है आर्थिक विज्ञान का नोबेल पुरसकार डेरोन एस मोगलू साइमन जॉंसन और ज महत्वपूर्ण खबरों में है भारत के साथ वित्तिय संबंधों को बढ़ावा देने के लिए मालदीव में लॉंच किये गए कार्ड का नाम क्या है रुपे कार्ड 9 अक्तूबर 2024 को आर्बिया डिप्टी गवर्नरों में से किसे एक साल का सेवा विस्तार मिला है राजेश साथ से 9 अक्तूबर तक किस संगठन ने नई दिल्ली में दक्षिन पूर्व एशिया के लिए अपना 97 वहा क्षेत्रिय समित सत्र आयोजित किया विश्व स्वास्थे संगठन में हाल ही में किस राज्य के मुख्य मंत्री ने निजुत मोईना योजना के तहट मासिक वित्तिय सहायता का विद्रण शुरू किया है असम के मुख्य मंत्री हिमंता विस्वा सर्मा ने निजुत मोईना योजना बाल विबाह के रोग थांग और छात्राओं को उच्छ शिक्षा पराप्त करने में सहायता करने के लिए है चौथी आई एस एस एफ जूनियर विश्वर चैंपियनशिप दो हजार चौबीस में पदक तालिका में कौन सा देश शीर्श पर रहा भारत भारत ने तेरह स्वार्ण तीन रजट और आठकां स्यसाहित कुल चौबीस पदक जीते माइंडफुल्नेस इंडिया शिखर सम्मेलन का तीसरा संस्करण मुंबई में कब आयोजित होगा सत्रह और अठारह अक्टूबर हाल ही में किस राज्य ने उस्ताद अलाउद्दीन खान महोत सब का आयोजन किया महर मध्य प्रदेश में 7 अक्टूबर को कैस सयद किस देश के राष्ट्रपती के रूप में पुणह चुने गए है क्योनीशिया हिमाचल प्रदेश में 6 अक्टूबर 2024 को मादक पदार्थों की तसकरी से निपटने और नशे के आदी लोगों के पुनरवास में साहेता करने के लिए किस पहल की शुरुवात की गई है संकल पहर भारत में 2-8 अक्टूबर तक आयोजित राष्ट्रिय वन्यजीव सप्ता दो हजार चौबिस का विशय क्या था हमारी प्राकृतिक धरोवत की सुरक्षा हाल ही में भारत के प्रधान मंत्री ने किस राज्य में बंजारा विरासत संग्रहले का उधाटन किया महाराष्ट्र के वाशिम जिले के पोहरा देवी कस्बे में 8 अक्टूबर को किसने टीबी रोग्यों और उनके संपर्क में आने वाले परिजनों को अधिक पोशन उपलब्ध कराने के लिए महत्वपूर्ण पहलों की घोशना की है केंद्रिय स्वास्थे मंत्री जेपी नड़ा ने हाल ही में आये तूफान मिल्टन के कारण नासा और स्पेसेक्स के किस मिशन के लौंच में देरी हुई यूरोपा क्लेपर मिशन इस मिशन का लक्षय ग्रहस्पती के उपकरह यूरोपा पर जीवन की खोज करना है 13 हक्टूबर को खंडवा मध्य प्रदेश में आयोजित समारो में किसे वर्ष 2023 के लिए किशोर कुमार सम्मान दिया जाएगा राजकुमार तिरानी हाल ही में महाराष्टर के किस शेहर का नाम वदल कर अहिल्या नगर करने का प्रस्ताव रखता है अहमद नगर हाल ही में जम्मू कश्मीर के अगले मुख्यमंत्री के रूप में किसे घोशित किया गया है उमर अब्दुल्ला हाल ही में किस राजज ने जल जगार अभियान की शुरुवात की है 36 गर हाल ही में किसने प्रयागरज में आयोजित होने वाले कुम्भ दो हजार पचीस के लिए नए प्रतिक चिन्ह का अनावरण किया उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात भारत की मेजबानी में मालाबार अभ्यास का 28 वा संसकरण कब से कब तक आयोजित किया जाएगा 8 से 18 अक्टूबर 2024 तक 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस मनाया गया वर्ष 2024 के लिए इसका विश्व क्या था सूती वस्तर मूल्य श्रंक्ता को आकार देने वाले मेगा ट्रेंड्स नवंबर 2024 में विस्तारा एरलाइन का विलाए किस एरलाइन में किया जाएगा एर इंडिया हाल ही में विश्व बैंक के साथ हुए समझोते के मुताबिक किस देश को कारबन ट्रेडिंग से 1600 करोड रुपए मिलेंगे नेपाल भारतिय अंतरराश्ट्रिय विज्ञान महुतसब 2024 का दस्वा सल्सकरण कहां आयोजित किया जाएगा आयाइटी गुवाहटी में आठ अक्टूबर 2024 को आयोजित सत्तरवे राष्ट्रे फिल्म पुरसकार समारों में बेस्ट एक्टर्स के नेशनल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया नित्या मेनन और मानसी पारेक को चाह से दस अक्टूबर तक किस देश के राष्ट्रपती मुहम्मद मुईचु भारत की आधिकारी क्यातरा पर आएगे माल दी हाल ही में कहां बापू टावर का लोकार पंड किया गया है पटना के गर्दनी बाग में भारत चार से साथ नवंबर तक कहां आयोजित होने वाली यूरो नेवल दो हजार चौबीस रक्षा प्रदशनी में भाग लेगा फ्रांस में हाल ही में प्राप्त जानकारी के अनुसार खोखो वर्ल्ड कप दो हजार पच्चीस का आयोजित कहां होगा भारत में हाल ही में ICC ने किस देश के क्रिकेटर प्रवीन जैविक क्रमा को एक साल के लिए क्रिकेट के सभी प्रारुपों से प्रतिबंधित कर दिया श्री लंका हाल ही में कैबिनेट ने कितनी भाशाओं को शास्त्रिय भाशा का दरजा दिया है पांच, मराठी, पाली, प्राकृत, असमिया और बंगाली इसलामाबाद में 15 से 16 अक्टूबर को आयोजित होने वाली शंगाई सहयोग संगठन की बैठक में भारत का प्रतिनिधित कौन करेगा विदेश मंत्रियस जेशंकर किस देश ने सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप का खिताब जीता है भारत हाल ही में नागलेंड ने 25 वे हॉर्न बिल महुतसव के लिए किस देश के साथ साजेदारी की है वेल्स किसने चाइना ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2024 का खिताब जीता स्पेन के कार्लोस अलकाराज ने प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में धर्तियाबा जन जातिय ग्राम उतकर्ष अभियान की शुरुआत की है जार खंड ने हाल ही में किसने 27 साल बाद इरानी कब जीता है मुंबई हाल ही में किसे जै विविधता के लिए पहला एशियाई चैंपियन हौकी ट्रॉफी 2024 के लोगो और शुभंकर गुडिया का अनावरण किया बिहार के मुख्यमंत्री नीतिश कुमार ने